बारत में लोग ट्राफिक के नियमों का पालन नहीं करते क्योंकि कोई भी इसे अपनी जेमदारी नहीं समझता है ज़्यादा तर लोगों के लिए ट्राफिक के नियम ट्राफिक लाइट के रंगों तक ही सिमित रह जाते हैं भारत में सडक सुरक्सा एक बहुत बड़ी समस्या है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ट्राफिक नियमों में से छोटी से नियम के बारे में जिससे सडक पर यात्रा करना सुरक्सित और अरायम राइक होगा सडक पर बीच में बनी सफेद और बेली लाइन तो आपने देखी ही होगी कभी कभी वो एक लंबी लाइन होती है और कभी कभी बीच से तूटी होई ये लाइने भी ट्राफिक के नियमों का हिस्सा है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्या मतलब हैं इन लाइनों का तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और उससे पहले अगर आप हमाई चैनल पे नए हैं तो आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और साथ सड़क को दो लेन में बातनी के लिए बनाई जाती है। सड़क पर बनी एक लंबी सफेद लाइन का मतलब ये होता है कि सड़क पर लेन बदलना मना है। आपको एक ही लेन में चलना होगा। अब हम बात करते हैं दुसरी जो तूटी सफेद लाइन होती है। बीच बीच से टूती सफेद लाइन का मतलब होता है कि उस सडक पर आप लाइन बदल सकते हैं लेकिन साउधानी के साथ अगर सडक पर लाइन बदलना सुरक्षित है तो ही बदले अब हम जानते हैं लंबी पिली लाइन का मतलब सड़क पर पिली लंबी लाइन का बनना होने का मतलब होता है कि इस सड़क पर किसी और वहान को ओवर्टेक किया जा सकता है लेकिन उसके अलावा इस पिली लाइन को पार करना मना है हलाकि इस लाइन का मतलब हर राज्य के हिसाब से अलग-अलग है जैसे कि तेलंगाना में इस लाइन का मतलब है कि वहाँ वहाँ को ओवर्टेक नहीं किया जा सकता है अब हम जान लेते हैं दो लंबी पिली लाइन का मतलब इन दो पिली लंबी लाइन के उपर से निकलना मना है इन लाइन का मतलब ये है कि लेन में चलते हुए इन लाइन के उपार नहीं कर सकते ये लाइन सफेद लाइन की तरह हड़कों को दो लेन में नहीं बलकि एक लेन को दो हिसे में बाटती है अब हम जान लेते हैं टूटी पिली लाइन का मतलब इन बीच से टूटी पीली लाइनों से बुजरा जा सकता है लेकिन सवधानी से यदि एक लेन में किसी को साइड बदलना हो और वो सुरपसित हो तो इन लाइन को पार किया जा सकता है अब हम जान लेते हैं लंबी पीली लाइन के साथ टूटी पीली लाइन का मतलब इसमें दो लाइन होती है जिसकी एक लाइन लंबी पिली लाइन होती है और दूसरी पिली लाइन टूटी हुई होती है इसमें यदि कोई भी लंबी लाइन की तरफ है तो उसे किसी भी वहान को ओवर्टेक करना मना है और यदि कोई भी टूटी लाइन के तरफ है तो वो किसी भी वहान को सौधानी से ओवर्टेक कर सकता है तो ये ख़वर आपको कैसी लगी आप हमें कमेंच सेक्षन में जरूर बताए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और कमेंच जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबादे ताकि आप हमारे से नेक्स्ट ख़वरे ना मिश्करबाए अपर दिन सुभ हो